नमस्कार, Jasbir Creations चैनल में आप सब बहनों का प्यार भरा स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए एक बहुत ही यूनिक सा बॉर्डर लेके आए हैं, जो कि हमने शोल्डर का बॉर्डर साथ में ही बनाया है। जी देखिए, हमने अलग से नहीं बनाया है, इसको साथ ही बना दिया है दोनों तरफ। ये हम बेबी का स्वेटर बना रहे हैं और ये बैक साइड है, बैक साइड में हमने ये साथ ही बना दिया है। और इसको साथ में ही कैसे बनाना है, बुनते हुए ये वाला पोर्शन कैसे बनाना है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। जैसे ये देखिए, हमने ये आगे का पल्ला बनाया है, तो इसके साथ भी हम जहां से बिल्कुल साथ में बॉर्डर लेके चलेंगे, जैसे जे बनाया है वैसे ही बनेगा। तो हम फिर कैसे बनाएंगे, है ना, साथ में, तो इसको आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड, फिर देखिए इसको कैसे बनाते हैं। जे हमने फ्रंट का भाग बनाया है, जे बटर पट्टी है और जे हमने इसमें पॉकेट भी लगाई है, वो हम आपको बाद में जो दूसरा इसका पीस बुनेंगे ना, इधर वाला वो पार्ट, तो फिर हम आपको ये बताएंगे कि हमने जेब भी बनाई है। तो आप हमारे चैनल को देखते रहिए, Jasbir Creations चैनल है। तो फिर ये सिलाई करेंगे जहां ये पॉकेट बन जाएगी, जो कि हमने साथ में ही बनाई है, डिजाइन भी दिया है और ये बॉर्डर भी बुना है, बहुत अच्छी लगती है जे। अब जे पीस भी लेंथ इसकी होगी है उतनी ही 12 इंच लेंथ हमने रखी है टोटल, क्योंकि 4 साल से 5 साल के बच्चे का है। तो मेन बात है कि जे शोल्डर हमने कैसे बुने साथ में, है ना। तो जे शोल्डर आज हम आपके सामने बुनेंगे। पहले हम इधर वाला ही बुन रहे हैं, दूसरे पार्ट में हम दूसरा बुनेंगे। तो बुनना सेम है। क्या करना है हमने, जब हमारा जैसे जे इधर वाली साइड है, जब जे वाली साइड हमारी कंप्लीट हो जाए तो फिर हम जे तो बटन पट्टी हमारी साथ में ही जाएगी, लेकिन इधर हमने ऐसा बॉर्डर कैसे साथ में लेके जाना है वो हम बताने वाले हैं। तो हमने जो जे बॉर्डर बनाया है ना, जे हमारे फंदे हैं, जहां हम गटाई डालेंगे ना, तो एक तो जे है, फिर इसके साथ 1 2 3 4 5 6 7 8 और 9 हमने I cord भी साथ में बनाई है, तो हमने 9 फंदे लिए हैं। 2 फंदे तो जे वाले हैं, 3 4 5 6 7 8 और 9, तो 9 फंदे हमने लेने हैं। 10वें फंदे पे हमने गटाई डालनी है, तो हम क्या करेंगे, हम 9 फंदे आगे बढ़ाएंगे। कैसे, ये देखिए, हम आपको दिखाते हैं नाइन फंदे कैसे बढ़ाएंगे। जैसे हमें राइट साइड में है, है ना, राइट साइड है, तो जहां आई है ए थ्रेड और जे हमारी बटन पट्टी चल रही है साथ में, तो हम जहां फंदे बढ़ाएंगे तो ऐसे भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, हम इस साइड आ जाएंगे और इस फंदों, इन फंदों को ऐसे बढ़ाएंगे। ये जो फंदा है ना, इसके बीच में हम फंदा बुनेंगे ऐसे, तो इधर रख लेंगे, एक, एक फंदा बढ़ाया, फिर इसके अंदर बुनेंगे पूरा, पूरे फंदे को ऐसे, दो फंदे बढ़ गए, फिर इधर रखेंगे, फिर इसके बीच में से ही बुनेंगे, तीन फंदे बढ़ गए, फिर चार फंदे बढ़ गए, फिर पांच, छ, ध्यान से देखना है, सात, आठ और नौ, है ना। तो हम काउंट करेंगे पहले, दो, दो, चार, छः, आठ और नाइन। नाइन फंदे हमने बुन लिए हैं। ये हमारी रॉन्ग साइड है, तो हम रॉन्ग साइड में इन फंदों को बुन लेंगे ऐसे, एक और दो, ठीक है। उसके आगे हम बुनेंगे सीधा, बॉर्डर बनाना है ना, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक सीधा, रॉन्ग साइड है, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, है ना। तो हमने ऐसे बॉर्डर बुन लिया, दो उल्टे बुने हैं, एक सीधा, एक उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा। अब आते हैं जहां हम गटाई भी डालेंगे, क्योंकि शोल्डर है, तो दो का एक करेंगे ऐसे, दो का हमने एक कर दिया, जहां से, जहां से जे वाली गटाई स्टार्ट हो जाएगी, जे वाली, तो हमने दो का एक कर दिया। जैसे ही दो का एक किया, ठीक है, इससे पहले हम एक बात और बता देते हैं आपको। तो फ्रेंड, जैसे हमने दो का एक किया है तो हमने नाइन फंदे कम करने हैं, तो एक तो हमने कम कर दिया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नाइन, जहां तक, जहां तक हमारा डिजाइन है वहां तक हमने नाइन फंदे कम करने हैं, तो हम वहां सेफ्टी पिन लगा देंगे। कोई भी मार्क लगा दीजिए आप।
ये देखिए हमने वहां तक मार्क लगा दिया है। तो हम नाइन फंदे इधर से ऐसे घटाएंगे। कैसे? पहले तो दो का एक किया है तो जहां तक ही बुनना है। अब हम आते हैं जहीं से हम वापस चले जाएंगे। तो वापस जाएंगे तो जो हमने सीधा दो का एक किया है इसको हम बुनेंगे नहीं, सीधा ही उतार लेंगे। उतारा सीधा बिना बुने, और थ्रेड अपनी तरफ, एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा सीधा, सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा, सीधे पे सीधा, उल्टे पे उल्टा। अब लास्ट में, क्योंकि राइट साइड है तो लास्ट में हमने आई कॉर्ड भी बनानी है, जैसे दो फंदों की चेन बनाते हुए हम साथ में जा रहे हैं। तो हमने क्या करना है, थ्रेड पीछे करेंगे तो दो सीधे दिख रहे हैं, एक को हम सिंपल ऐसे उतारेंगे, लास्ट वाले को हम बुन लेंगे ऐसे, ठीक है, बुन लिया। अब हम फिर वापस आएंगे जहां हमने दो का एक किया था वहां तक। तो रॉन्ग साइड पे हम एक फंदा स्लिप करेंगे और जो हमने स्लिप किया था पीछे से सीधा उसको बुनेंगे, फिर सीधा बुनेंगे क्योंकि ये हमारा बॉर्डर है ऐसे। तो हम नाइन फंदे बुनेंगे। ये देखिए दो चार छह सात आठ और नौ, नाइन फंदे हमने बरकरार रखने हैं बॉर्डर के जो साथ में चलेगा। और थ्रेड अपनी तरफ करके जहां हमने दो का एक किया था वहीं पे फिर हम उसी उस फंदे को और आगे वाला फंदा इसमें से एक और ले लेंगे, छह और सात फंदे बच जाएंगे। फिर एक फंदा इसके साथ एक और ले लेंगे तो दो का एक कर देंगे। फिर हम यहीं से वापस चले जाएंगे और इस फंदे को सिंपल ही उतारेंगे सीधा, चेन आ रही है ना, सीधा थ्रेड अपनी तरफ, ये हम बॉर्डर बुनेंगे, उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा, और इसको हम स्लिप करेंगे और लास्ट वाले सीधे को बुन लेंगे चेन के लिए। बढ़िया चेन आती है इससे। अब हम फिर वापस आएंगे, नाइन फंदे हम बुनेंगे और जहां हम दो का एक करेंगे और पीछे हमारे सिक्स फंदे रह जाएंगे। तो जब तक हम पूरे फंदे कवर नहीं कर लेते, एक एक करके घटा नहीं लेते, तब तक हम इस बॉर्डर को बुनेंगे। तो उल्टा फंदा हमने एक स्लिप किया, एक उल्टा बुना, दो उल्टे हो गए, थ्रेड पीछे, सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा उल्टा सीधा। तो हमारे फिर नाइन फंदे हमने बुन लिए, दो चार छह आठ नौ, थ्रेड अपनी तरफ, जहां पे हम फिर दो का एक करेंगे।
कर दिया। और पीछे हमारे फंदे बचे हैं दो, चार और छह। और फिर यहीं से वापस जाएँगे और इस फंदे को सीधा ही उतार लेंगे और पूरा बॉर्डर बुनेंगे लास्ट तक। सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा और लास्ट में सीधा उतारेंगे ऐसे और लास्ट वाला ऐसे सीधा बुनेंगे। फिर आते हैं रॉन्ग साइड पे। फिर हमने वही करना है, दो उल्टे, एक उतारा, एक बुना, पूरा बॉर्डर बुना नाइन फंदों का, जहाँ तक सीधा है वहाँ तक। ठीक है, नाइन फंदों का बॉर्डर बुन लिया। अब जहाँ पे देखिए दो का एक करते हैं, अब फिर दो का एक करेंगे। एक फंदा जे है, एक आगे वाला और ले लेंगे। तो दो का एक कर दिया। थ्रेड वापस, जे हमारा डिजाइन भी डला हुआ है, इसको साथ ही रखना है। इसको सीधा उतार लिया। फिर हमने बॉर्डर बुना, सीधी सिलाई बुनेंगे, मतलब बॉर्डर एक उतारा, एक बुन लिया। ये देखिए बॉर्डर बन गया ऐसे। अब रॉन्ग साइड में आएँगे, नाइन फंदे बुनेंगे और जहाँ दो का एक करेंगे। दो उल्टे बुन लिए, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ और नाइन। ठीक है, और इस टेंथ वाले फंदे को जहाँ दो का एक उसको और लास्ट वाला इधर वाला एक और ले लिया। बाकी चार फंदे अभी और बचे हैं, उनको भी बारी बारी से हमने ऐसे ही कम करना है। तो इस फंदे को फिर ऐसे सिंपल उतार लिया। ये देखिए ये हमारी काट डल रही है। फिर हम एक उल्टा फंदा बुनेंगे, पूरा बॉर्डर बुनेंगे, जो बॉर्डर हम बुन रहे हैं। ये देखिए आ रहा है बॉर्डर। ऐसे ही शोल्डर बुनना है हमने। और जहाँ पे चेन आती जाएगी, जैसे काट डल रही हो, गटाई डाल रहे हैं, कैसे आएगी वो देखते रहना आप। आगे फिर हमने वही बॉर्डर बुनना है। हाँ, जे वाले नाइन फंदे हमने बुन लिए। अब हम जहाँ पे दो का एक करेंगे, बाकी तीन फंदे रह जाएँगे। ऐसे मार्क तक हमने फंदे कम करने हैं। फिर हम वापस आ जाएँगे और ये देखिए इसको सीधा ही उतारेंगे, थ्रेड अपनी तरफ करके पूरा बॉर्डर बुनेंगे।
ये देखिए, जहां फिर दो का एक करेंगे, एक जे वाला फंदा है जो सीधा आ रहा है और एक इधर वाला, दो का एक किया। अब दो फंदे बचे हैं, उनको भी करेंगे बारी बारी से। फिर इसको ऐसे ही सिंपल उतार के पूरा बॉर्डर बुनेंगे। ये देखिए फ्रेंड, फिर हम जहां पे दो का एक करेंगे तो दो बचे हैं, एक जे और एक जे, तो दो का एक कर दिया। अब एक फंदा बचा है, लेकिन हम अभी यहीं से वापस जाएंगे और इस फंदे को स्लिप करेंगे सीधे को, और बाकी सेम बॉर्डर हम बुनेंगे। बॉर्डर हमने ऐसे ही साथ में बुनते जाना है। शोल्डर की पट्टी है ये, ये देखिए। फिर वापस आएंगे रॉन्ग साइड में। ये देखिए, अब हमारा एक फंदा बचा है जहां हमने मार्क लगाया था, क्योंकि हमने नाइन फंदे कम करने थे तो नाइन फंदों का ही हमारी बटन पट्टी की बॉर्डर की बॉर्डर है, पट्टी है जो साथ में शोल्डर की। अब हम मार्क उतार देंगे, ठीक है, और इसको एक बार फिर बुनेंगे जहां तक। जी देखिए कटिंग आई है ना अच्छे से, जी ऐसे आई है। आप फिर इसको बुनेंगे जहां तक। ऐसे वापस भी आएंगे। जी देखिए हम वापस आ गए हैं, लेकिन आपको बताएंगे। जी देखिए इसको हमने बुन लिया है। ये साथ में अब बटन पट्टी चलेगी और साथ में जे भी बुनेंगे। इसमें आपको दिखाते हैं हम। ये देखिए जब हमने ये बुना, ये देखिए हमने बुना, फिर साथ में हम आगे, लेकिन हमने ये जो हमारे फंदे नाइन थे हमने कम कर लिए, लेकिन इस डिब्बी में से हमने और फंदे कम करने हैं। नाइन तो हमने किए हैं शोल्डर के, तो बटन पट्टी साथ, बटन पट्टी कहती है, शोल्डर की पट्टी साथ में है, तो हमने ये फंदे रखे थे साथ में दो चार पांच, तो हमने इस उल्टे के साथ सीधे के साथ जब नाइन फंदे बुन लेंगे, उल्टा बुनना है तो एक दो तीन चार पांच, पांच फंदे हम एक डिब्बी में से अभी रखेंगे। तो हमारे ग्यारह फंदे थे, जहां तक हमारे ग्यारह फंदे थे, तो हमने इसमें से पांच फंदे और कम करने हैं। एक तो उल्टा साथ में आना है, लेकिन हमारे ग्यारह फंदे हैं तो दस, दस में से पांच हमने रखने हैं, पांच और कम करेंगे, नाइन और प्लस फाइव, तो हमारे टोटल फोर्टीन फंदे होंगे, चौदह फंदे जो कि हमने अभी एक काट देनी है, कटिंग करनी है। तो हम एक एक करके एक एक फंदा करके कटिंग करेंगे। ये देखिए ना, पहले थोड़ा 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 कम होता गया है ना, तो ऐसे हमने कम करने हैं। डिजाइन भी बनाना है साथ में, डिजाइन को बरकरार रखना है, लेकिन इस सीधे फंदे के साथ जो हमारा ये आएगा ना सीधा फंदा, इसके साथ एक उल्टा फंदा हमने जरूर रखना है, ठीक है, तभी वो अच्छा लगेगा। तो अब हमने जैसे नाइन फंदे हमने कम कर दिए, अब हमारा पास नेक्स्ट के फाइव फंदे हैं, तो नाइन फंदे हमारे जी हैं जी, देखिए दो चार छह आठ और नौ, नौ फंदे हैं, एक फंदा जे है, दस फंदे टोटल रहेंगे हमारे। तो हमने क्या करना है, अब जहां पे हमने फिर दो का एक कर देना है, हाँ सीधा फंदा बुना, आगे हमने डिजाइन के मुताबिक ही बुनना है। तो पहले हम दो का एक करेंगे, ठीक है, कर दिया। ग्यारहवां फंदा भी नाइन, दसवां फंदा भी हमने कम कर दिया। आगे जो जैसा हमारा डिजाइन है ना वैसा हम अब पूरी सिलाई बुनेंगे। जी देखिए ऐसे इस सिलाई को हम अब आगे ले आएंगे, तो जो हम हम बुन रहे हैं उसको बुनते जाएंगे। ऐसे दिखाते हैं आपको। ये देखिए ये कटिंग होगी है ना, तो आगे हम बुनेंगे तो शेप आ जाएगी। ये देखिए जहां से लेके जहां तक अब हम आगे बुनने लग गए हैं। नाइन फंदों तक हमने नहीं बुना था, सिर्फ पट्टी बुनी थी और एक एक फंदा कम किया था। अब हम दसवां फंदा कम किया है, तो हमने पूरा अपना जो हमारा डिजाइन है उसको हम कवर करेंगे।
तो हम ये पूरी सिलाई बनाएँगे और लास्ट में जो हमारा बॉर्डर है उसको भी बनाएँगे, जो हमारी बटन पट्टी है। एक बार आपको दिखा देते हैं, उसके बाद जब हम उधर से कटिंग करेंगे तो फिर ये नहीं दिखाएँगे इधर वाला। तो ये देखिए, ये भी हम डिजाइन के साथ चल रहे हैं, तो डिजाइन के साथ बटन पट्टी आ रही है, तो जहाँ हमारे सीधे फंदे हैं, ठीक है, ग्यारह फंदे रखते हैं, दो चार छह आठ दस ग्यारह, लेकिन एक फंदा हमारा साथ में चल रहा है, उसको चलाएँगे और बाकी के बटन पट्टी के फंदे हम पूरे बुनेंगे। जहाँ भी हमने आई कॉर्ड रखी है साथ में बहुत सुंदर लगती है। दो उल्टे बुनते हैं रॉन्ग साइड से और राइट साइड से ये देखिए हम फिर एक सीधा उतारा, इसको उतारा और दो फंदे हमने स्लिप किए हैं सीधे और एक उल्टा बुना और बाकी हम बटन पट्टी बुनेंगे। ये देखिए हम बटन पट्टी बुन रहे हैं तो हमारी बटन पट्टी बुनेंगे। आगे हम जो डिजाइन हमारा चल रहा है उसी को हम बना रहे हैं, तो ऐसे आपने बनाना है। आगे जाके हमने फंदा कम भी करना है, एक और काट देनी है। तो हम पहले ये पूरे फंदे बुन लें। ग्यारह ग्यारह का बॉक्स है हमारा। डिज़ाइन हम अपने चैनल पे अपलोड कर चुके हैं इसका, आप वहां जाकर इस डिज़ाइन को भी देख सकते हैं बनाना। और पाँच, चार से पाँच साल के बच्चे का आप जैकेट बनाइए जिसमें शोल्डर की बुनाई की जाती है, अलग से भी बुन सकते हैं और साथ में भी। अब ये देखिए, ये तो हम ऐसे ही बुनेंगे, है ना, जो एक उल्टा बुनेंगे और जो ये चेन हमारी चल रही है साथ में इसको ऐसे ही बुने, उल्टा बुना, लेकिन इसको हम स्लिप कर लेंगे। कर लिया, हर बार स्लिप कर रहे हैं। अब आगे हम इसको बुन लेंगे। अगर स्लिप नहीं करना है तो आप बुन भी सकते हैं, वो आपकी मर्जी। स्लिप करने से हमें पता चल जाएगा कि जहां हमने फिर दो का एक करना है। तो अब हम आते हैं रॉन्ग साइड पे करते हैं दो का एक, तो हम करेंगे। पहले हम पूरा बॉर्डर बुनेंगे, जो हमारा बॉर्डर चल रहा है नाइन फंदों का, पाँच छ सात, आठ और नाइन। ये देखिए, नाइन फंदों का बॉर्डर हमने बुन लिया है। जे फंदा हमने चेन वाला स्लिप किया था, जे वाला, इसी को हम लेंगे और एक फंदा और साथ में ले लेंगे। तो हम दो फंदों को एक कर देंगे, क्योंकि हमने इसमें से पांच फंदे और कम करने हैं, तो दो फंदे हमने कम कर दिए। बाकी जो डिजाइन आपका होता है साथ चलता है उसको साथ में बुनिए, चाहे वो सीधा है चाहे वो उल्टा है। तो हमने जहां पर भी एक फंदा कम कर दिया। ये देखिए, वो दिखाते हैं आपको। ये देखिए, ऐसे शेप बननी शुरू हो जाएगी। अभी हमने एक और दो, दो फंदे कम किए हैं, तीन और करने हैं, उसके बाद हम बंद कर देंगे। तो पहले हम ये डिजाइन की पूरी सिलाई बना लें, फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, हमने ये सिलाई बुन ली है। अब हम जहां पे इसको फिर बुनेंगे, क्योंकि हमने रॉन्ग साइड से कम करने हैं फंदे, तो हम रॉन्ग साइड से ही करेंगे। तो इसको स्लिप कर लेंगे ऐसे, है ना, और आगे हम बॉर्डर जो है वो बुनेंगे। अब रॉन्ग साइड पे आते हैं, तो जहां फिर हम फंदा एक कम करेंगे। तो हमारे टो, टोटल फंदे हमने फोर्टीन करने हैं, नाइन हमने कर लिए थे, बाकी के फंदे हम करने जा रहे हैं। तो पहले हम ये बॉर्डर बुनेंगे। ये देखिए, जहां पे हमने फिर दो का एक करना है, है ना, दो का एक किया। ये देखिए, इन, इन जो ये जो फंदे हैं ना, इनको हमने फाइव रखना है, दो चार पांच और एक साथ में छह। दो फंदे और कम करेंगे, अभी हमारे रहते हैं वो हम करते जा रहे हैं साथ में, लेकिन हमारा ये डिजाइन बन गया है, इसको हम चेंज करना है। अब जहां सीधा आएगा जहां उल्टा आएगा, लेकिन हम पहले पूरी उल्टी सिलाई इसमें बनाने वाले हैं। तो जैसे ही हमने दो का एक किया तो आगे जो जैसा हमारा डिजाइन है वैसा ही चलेगा। तो ऐसे एक एक फंदा करके हम कम करते जाएंगे जहां से, रॉन्ग साइड से। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने एक कटिंग डाल दी है, एक एक फंदा करके हमने एक कम किया है। नाइन फंदे जहां तक कम किए वो आप देख सकते हैं, एक दो तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, नाइन फंदे जहाँ तक कम किए। आगे हमने पाँच फंदे कम करने थे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो ये फंदे कम हो गए हैं हमारे टोटल। अब हमने ये सिक्स फंदे जहाँ रखने थे तो फाइव फंदे हमारे दो, चार, पाँच, फाइव फंदे जे हैं और एक फंदा हम जो इसके साथ उल्टा रखेंगे इस चेन के साथ, उसको हमने सीधा ही अभी रखना है डिजाइन के हिसाब से। आगे इसको भी सीधा <coughs> सॉरी, आगे इस फंदे को सीधा ऐसे ही रखना है और बाकी का हम बॉर्डर बनाएंगे तो हमारे ट्वेल्व फंदे चलेंगे शोल्डर के, मतलब बॉर्डर के ट्वेल्व फंदे चलने लग जाएंगे। ये देखिए दो फंदे तो हमारे आई कॉर्ड के हैं, बाकी बॉर्डर है दो, चार, छः, आठ, दस और ग्यारह। ये ग्यारह फंदे हमारे चलने हैं, बाकी आप डिजाइन के हिसाब से देखिए। इसके साथ तो उल्टा आना ही है जैसे आता है, तो बाकी आप उसी हिसाब से चलिए। एक ग्यारह फंदे आपके डिजाइन के हिसाब से चलेंगे। एक ग्यारहवां फंदा जहां हम दो दो का एक कर रहे थे, तो ये देखिए एक ग्यारहवां फंदा है, हम दो दो का एक कर रहे थे, तो वो वाला जहां भी देखिए हमने दो दो का एक किया है, तो जहां पे भी हमने दो दो का एक किया पांच बार, पांच बार, तो हमारे टोटल फंदे हमने फोर्टीन फंदे कम किए हैं अपने इस शोल्डर में जो हम बुनते हुए आ रहे थे। ये देखिए और कितनी सुंदर कटिंग आई है इसकी। जब ये और बनेगा और इसकी कटिंग, ये वाला पोर्शन ऐसे अंदर हो जाता है और जहां पे हम पूरी सिलाई करते हैं शोल्डर की, जब ये शोल्डर जो है हमारा, ये देखिए ऐसे आएगा ना, ये रॉन्ग साइड है, ये शोल्डर है रॉन्ग साइड में, और इस पे हमारी ये बटन पट, बटन पट्टी आएगी ना ऊपर, तो ये ऐसे हम सिलाई फिर इसकी करते हैं, सीधा हो जाता है जैसे शोल्डर अलग से बुना हो, तो ऐसे ये इसके साथ चलेगा। तो राइट साइड से भी देखिए आप, ये देखिए ये शोल्डर ऐसे जहां सिलाई हो जाएगी और नीचे को ऐसे, और ये पूरा साथ में ही चलना शुरू हो जाएगा। तो अलग से बनाने की फिर जरूरत नहीं है। तो अगर आप ऐसे बनाएंगे तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा और आप बनाइए और अपने बच्चों के लिए ऐसे ही बटन पट्टी साथ में ही चलेगी। और आगे चलकर हम इसका गोल गला बनाएंगे और ऊपर हुड जो ऊपर बच्चे की कैप बनती है ना वो बनाएंगे, ठीक है। तो ऐसे आप बना सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको समझ आ गया है तो आप इसको बनाइए अपने बच्चों के लिए। तो thank you, bye bye.